भैया अगर आप एसएससी का फॉर्म फिल कर रहे हैं और उसमें फोटो और साइन अपलोड करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको फोटो और साइन अपलोड करने हैं एसएससी के फॉर्म में, चाहे आप SSC GD या फिर कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हो। तो फटाफट चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर SSC GD के फॉर्म जो आए हैं उसकी नोटिफिकेशन को ओपन कर लिया है और इसके पेज नंबर 36 में आ गया हूँ। यहाँ पर फोटो के बारे में कुछ जानकारी दे रखी है, कुछ सिग्नेचर के बारे में जानकारी दे रखी है, तो थोड़ा सा देख लेते हैं इसे भी। इसमें साफ साफ ऐसा लिखा हुआ है जो आपको फोटो इसमें लगानी है वो पासपोर्ट साइज की आपकी फोटो होनी चाहिए और जरूरी नहीं है उसमें व्हाइट बैकग्राउंड हो, कोई भी कलर बैकग्राउंड चलेगा, ऐसा कुछ इसमें बैकग्राउंड से रिलेटेड जानकारी देनी रखी है। लेकिन आप व्हाइट बैकग्राउंड की लगाएं और कपड़े डार्क कलर के उसमें हो तो ज्यादा अच्छा है। और पुराने जो एप्लीकेशन फॉर्म एसएससी के भरे जाते थे उसमें जो फोटो लगती थी उसमें डेट डलना कंपलसरी नहीं था, लेकिन अभी जो एसएससी के फॉर्म डलते हैं उसमें डेट डालना कंपलसरी हो गया है फोटो के ऊपर, क्योंकि जब आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करते हैं तो उसमें एक डेट वाला कॉलम भी आता है कि आपने फोटो के ऊपर कौन सी डेट डलवाई है या फिर आपकी फोटो किस डेट में खिंची हुई है, तो वो डेट वहां पर फिल करनी पड़ती है। तो आप फोटो के ऊपर डेट डलवा लें जो भी फोटो आपको लगानी है। फोटो आपकी जेपीजी फॉर्मेट में और 20 केबी से 50 केबी के बीच में होनी चाहिए। यहाँ पर इसकी वेथ दे रखी है 3.5 सेंटीमीटर की और हाइट दे रखी है 4.5 सेंटीमीटर की। वैसे ब्रेथ और हाइट से कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। फोटो आपकी बिना टोपी के होनी चाहिए और उसमें आपके दोनों कान बिल्कुल साफ साफ नजर आनी चाहिए। और जो इसमें साइन अपलोड करने या फिर सिग्नेचर अपलोड करने हैं वो भी जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, जिसका साइज रहेगा 10 से 20 केबी के बीच में। और डायमेंशन की अगर हम बात करें तो इसके डायमेंशन रहेगा 4 सेंटीमीटर की विड्थ और 2 सेंटीमीटर की हाइट। कैपिटल लेटर्स में आपको साइन नहीं करने हैं, वरना आपके फॉर्म को रिजेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। यहाँ पर मेरे पास फोटो है और ये साइन है जो मुझे एसएससी के फॉर्म में अपलोड करने हैं। तो आप फोटो पर देख सकते हैं नाम डला हुआ है, डेट ऑफ फोटो डली हुई है और फोटो व्हाइट बैकग्राउंड की है। इसमें कपड़े जो पहने हुए हैं वो डार्क कलर के पहने हुए हैं। ये एक सैंपल फोटो है, आप भी इसी तरीके से एक फोटो खिंचवा कर रखें जिसको आप अपलोड कर सकते हैं। नाम और डेट डालना बहुत ही आसान होता है, फोटोशॉप की मदद से आप इसको डाल सकते हैं बड़े आराम से। आज की इस वीडियो में मैं इसका साइज कम ज्यादा करने की प्रोसेस बताता हूँ। तो इमेज को कंप्रेस करने के लिए या फिर इसका साइज को कम ज्यादा करने के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है रायोट। रायोट एक रेडिकल इमेज ऑप्टिमाइजेशन टूल है जो कि इमेज के साइज को कम ज्यादा कर सकता है बड़े आराम से। इस सॉफ्टवेयर को आप हमारी वेबसाइट फॉर्म जानकारी से बड़े ही आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारी इमेज है और इमेज का साइज 69.1 केबी का दिखा रहा है। मैं आपको प्रॉपर्टीज ओपन करके दिखा देता हूँ। ये इमेज आ रही है 69.1 केबी की। तो जैसे कि मैंने आपको नोटिफिकेशन पढ़वा दिया था, 20 केबी से 50 केबी की आपकी इमेज होनी चाहिए, तो मुझे इसको 50 केबी करना है। तो इसके लिए अपन रायोट को ओपन कर लेते हैं और इस फोटो को उठाकर इस पर रख देते हैं। अब ये यहाँ पर 69 केबी की जो इमेज है उसको यहाँ पर 87 केबी की बना रहा है, लेकिन हमें इसको कम करना है। तो कम करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन नज़र आएगा क्वालिटी के आगे, इसको आप स्लाइड करेंगे तो ऑटोमेटिक साइज कम होने लगेगा। थोड़ा सा और करते हैं, 53 केबी की हो गई है, और कर लेते हैं 42 केबी की हो गई है। और आप चाहें तो इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। जिस भी फॉर्म में आप फोटो को अपलोड करना चाहते हैं आप ऐसे ही अपलोड कर सकते हैं बड़ी आराम से, उसके साइज को कम ज़्यादा करके। तो अब आप इमेज को सेव कर दें।
रिप्लेस कर देते हैं इसे। तो अब हम इसे फ़ोटो का साइज़ दिखा देते हैं आपको। ये फ़ोटो 30 केबी की हो चुकी है और फॉर्म में 20 केबी से 50 केबी के बीच की फ़ोटो मांगी जा रही थी। इसी तरीके से हम सिग्नेचर का भी साइज़ कम कर लेंगे। ये सिग्नेचर अभी हमारे 41 केबी के हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर, लेकिन हमें इसको 10 से 20 केबी की करना है। तो मैंने रायोट ओपन कर लिया है सॉफ्टवेयर और सिग्नेचर को ऐसे ही इसमें डाल देंगे और यहाँ पर इकतालीस केबी की जो फोटो थी वो 12 केबी हो गई है। अगर आप इसको कम ज़्यादा करेंगे तो और भी साइज़ इसका कम ज़्यादा होने लगेगा। तो मैंने इसको 17 केबी कर लिया, इसको भी सेव कर देते हैं अब। और ये दोनों फाइल जेपीजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में ऑटोमेटिक हो जाती है सॉफ्टवेयर की मदद से, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी फोटो को अपलोड करने में। अगर आप एसएससी के कोई भी फॉर्म को फिल करने की पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझना चाहते हैं तो आप लेफ्ट साइड वाली वीडियो को देख सकते हैं, और अगर आप एसएससी का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप राइट साइड वाली वीडियो को जरूर देखें।